नमस्कार किसान भाइयों, Super Crop के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम चर्चा करेंगे गुलाबी सुंडी के जीवन चक्र के बारे में, क्योंकि किसान भाइयों कोई भी कीट अगर आपके खेत में आ रखा है उसको कंट्रोल करने से पहले आपको उसके जीवन चक्र के बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि जैसे हम अपने पे लेते हैं, जैसे हम अगर बच्चे होते हैं तो हमें कंट्रोल करना आसान होता है, जब हम जवान होते हैं तो हमें कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल होता है, जैसे हम बूढ़े हो जाते हैं तो भी हमें कंट्रोल करना आसान होता है। सेम उसी प्रकार जो गुलाबी सुंडी अब जो कोई भी कीट है उसके अलग अलग जीवन चक्र होते हैं और जीवन चक्र के हिसाब से आप अगर उनको कंट्रोल करोगे तो आपका कंट्रोल करना आसान होगा। जो दवाइयाँ आप छिड़काव कर रहे हो उनका असर भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। तो किसान भाइयों, गुलाबी सुंडी के जीवन चक्र में चार चीज़ें होती है। जैसे अपने हम पहले छोटे बच्चे होते हैं, बच्चे से फिर हम जवान होते हैं, जवान से हम बुढ़े होते हैं। तो सेम ऐसे गुलाबी सुंडी में चार चीज़ें होती है। सबसे पहले उसके अंडा आता है, अंडे के बाद में उसका जो larva है वो आएगा किसान भाइयों, larva के बाद में pupa आएगा और pupa के बाद में जो आपका अडल्ट या जो पतंगे कह देते हो वो आते हैं, फिर भी दोबारा अंडे देते हैं। तो ये जीवन चक्र पूरा ऐसे चलता है। अभी अंडे अंडे से आपका सुंडी बनी, सुंडी से फिर जो pupa या जो कोस बना, कोस के बाद में पतंगा बना और फिर पतंगे ने अंडे दिए और फिर वापस सुंडी। तो ये जीवन चक्कर ऐसे चलता है। तो किसान भाई सबसे पहले बात करेंगे हम अंडे के बारे में। गुलाबी सुंडी का जो अंडा होता है वो दिखने में कैसा होता है और अंडे से सुंडी बनने में कितना समय लगता है। तो किसान भाइयों, जो गुलाबी सुंडी का जो अंडा होता है बिल्कुल छोटे, बिल्कुल आपको बारीक होगा और आपको सीधी आप देख ही नहीं पाओगे खेत में, बहुत मुश्किल है उसको देख पाना। अब बात आती है किसान भाइयों की जो अंडे से सुंडी बनने में कितना समय लगता है किसान भाइयों। तो जो अंडे से सुंडी बनने का जो समय है किसान भाइयों, तीन से लेकर छः दिन का समय है। पर अभी जो जुलाई और अगस्त के महीने में आप देखोगे तो लगभग तीन दिन के अंदर जो क्या है कि जो अंडे से सुंडी बन जाती है। अब बात आती है कि किसान भाइयों की अंडे देती कहाँ है। तो किसान भाइयों जो भी जो अंडे गुलाबी सुंडी की जो मादा पतंग है वो अंडे कहाँ देगी, या तो आपके इन पत्तियों के नीचे आपको अंडे दिखेंगे या जो आपको ये स्क्वायर दिख रहे हैं इनके आसपास में अंडे देती है। अब क्या होता है किसान भाइयों, अंडे देने के तीन दिन बाद क्या होगा कि इसी अंडे से सुंडी निकलेगी और सुंडी निकल के क्या करेगी, आसपास में इसको जो भी कोई अगर ये स्क्वायर दिख रहा है इसके ऊपर जाएगी, या आपको जैसे यहाँ से चलेगी या आपको फूल दिखाई दे रहा है इस फूल के ऊपर जाएगी, अगर कहीं टिंडा है तो उसके अंदर जाएगी। अब बात आती है कि जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ अंडे से सुंडी बनने के बाद की, कि अंडे से सुंडी बनने के बाद कितने टाइम के अंदर अंदर टिंडे के अंदर घुस जाती है। तो किसान भाइयों लगभग वैसे तो एक दिन का समय होता है, पर एक दिन का समय वो लेती नहीं है। वो लगभग क्या करेगी, छः घंटे के आसपास क्या होती है, जहाँ भी छः घंटे लगाती नहीं किसान भाइयों, जो भी इसके आसपास इसको कहीं भी अगर आपको जैसे या इस अंडे पे इस स्क्वायर के ऊपर उसने अंडे दे रखे थे, यहाँ से सुंडी बनी, जो भी इसके आसपास के जो भी टिंडे दिख रही हैं उसमें चाहे उसको दस मिनट लगे, बीस मिनट लगे या घंटा लगे, दो घंटा लगे, इस पौधे के आसपास जो भी आपको जिसको ना टिंडे मिलेंगे उसके अंदर जाके घुस जाएगी और फिर उसको अंदर ही अंदर नुकसान पहुंचाएगी। ये तो एक किसान भाइयों अंडों की बात भी, अंडे से सुंडी कितने दिन में बनती है और बनने के बाद टिंडे में कितने दिन में घुसती है।
अब बात आती है कि जो अंडे से सुंडी बन गई, अब सुंडी कितने दिन तक जिंदा रहती है और सुंडी के भी अलग अलग फेज होते हैं। तो किसान भाइयों, सुंडी लगभग 9 से लेकर 14 दिन तक जिंदा रहती है। अब 9 से 14 दिन में क्या होता है किसान भाइयों, पहले 5 दिन जो गुलाबी सुंडी होती है वो उसका जो रंग है वो सफ़ेद कलर का होगा। कई किसानों भाइयों को क्या होता है, खेत में जाते हैं, देखते हैं ये सुंडी दिख रही है पर ये तो सफ़ेद कलर की है, तो गुलाबी सुंडी नहीं है, दूसरी सुंडी है। पर नहीं किसान भाइयों, जैसे ही अंडे से सुंडी बनी वो लगभग 5 दिन तक क्या होती है, सफ़ेद रंग होता है। 5 दिन के बाद उसका धीरे धीरे रंग बदलना शुरू हो जाता है। जैसे सुंडी 9 दिन की हो जाती है तब वो पूरी गुलाबी रंग की हो जाती है। आपको जब भी जाओगे दूर से आप देख सकते हैं उसका साइज़ भी बड़ा हो जाता है। तो किसान भाइयों, अगर कभी भी आपको फूल के अंदर या आपके टिंडे के अंदर सफ़ेद कलर की भी सुंडी दिख रही है और उसका जो मुंह है वो बिल्कुल ब्लैक कलर का है, तो समझो वो गुलाबी सुंडी ही है। अभी उसकी जो सुंडी की जो अवस्था है वो थोड़ी छोटी है, वो 3-4 दिन की सुंडी है। जैसे ही 5 दिन के बाद की होगी तो उसका रंग धीरे धीरे गुलाबी होना शुरू हो जाता है। अब बात आती है कि ठीक है, सुंडी का जीवन चक्र तो 9 से 14 दिन का था, वो नुकसान कैसे करती है पौधे के ऊपर किसान भाइयों। तो जैसे क्या होता है कि वो जाएगी सबसे पहले टिंडे के अंदर, सबसे जो पहली चॉइस होती है उसको टिंडा खाना होता है। जैसे अभी ये आपके सामने टिंडा लगा हुआ है, इसमें क्या करेगी कि यहाँ से सीधी आई, ये जो टिंडे का निचला जो भाग दिख रहा है ना किसान भाइयों, नीचे नीचे का, इसके अंदर से इसके अंदर घुसेगी। घुसने के बाद क्या करेगी कि जिस छेद से वो अंदर घुसी है उसको पूरा अपने मुंह के द्वारा क्या है उस पर जो भी ल्यार होती है कुछ होती है लगा के इसके ऊपर इसको बंद कर देती है। बंद करने के बाद इसके अंदर ही अंदर खाएगी। जैसे मैंने बताया अभी 9 से 14 दिन की सुंडी होती है, जैसे ही अंडे से सुंडी बनी इसके अंदर घुसी, घुसने के बाद उसने क्या किया, 9 दिन इसी के अंदर रहेगी। इसके अंदर जब पूरा खा पी लेगी, पूरा नुकसान पहुंचा देगी, इसके अंदर क्या खाएगी, इसके अंदर जो cotton है उसको नहीं खाते, केवल जो बीज इसके अंदर होता है किसान भाई उसको खाती है। उसकी वजह से क्या होता है, इसके अंदर जो रुई होती है वो बदरंगी हो जाती है। और टिंडा आपका जब जिस टिंडे में अटैक होता है वो टिंडा से सही से नहीं खुल पाता, उसकी ये वजह के अंदर से उसके बीज को खा जाती है, जिस वजह से पूरा खुल नहीं पाता। तो जैसे ही इसके अंदर वो सुंडी सफ़ेद कलर घुसी, बिल्कुल छोटी थी, जब पूरा अंदर खा पी लिया, लगभग 9 दिन की होगी, अब उसको pupa pupa बनना है। pupa इसके अंदर नहीं बनेगा किसान भाइयों, तो वो क्या है इसमें होल करके बाहर निकलेगी। वो होल थोड़ा बड़ा होता है, आप कभी भी खेत में जाओगे जिस खेत के अंदर जैसे सुंडी आ रखी है तो उसका क्या होगा कि आपको निकासी छिद्र कह देते हैं, जिसे एग्जिट और बोल देते हैं। तो वो क्या होता है किसान भाइयों की इसके अंदर उसने पूरा खा पी लिया, अब वो इस टिंडे से बाहर निकल गई तो वो एग्जिट होल आपको दिखाई देता है। उसके बाद में किसान भाइयों क्या होगी कि वो कहाँ जाएगी, pupa बनेगा। pupa कितने दिन रहता है किसान भाई, जो pupa है वो 8 से लेके 13 दिन तक जिंदा रहता है। तो 8 से 13 दिन pupa बन के रहेगी। pupa बनने के लिए pupa बनेगा कहाँ किसान भाइयों? सबसे कई किसान भाइयों का होता है भी इस टिंडे के अंदर क्या pupa बन गया, नहीं किसान भाइयों, इस टिंडे से बाहर आई, इसके अंदर बनेगा तो जो पतंगा उड़ नहीं पाएगा, तो वो क्या करेगी, पहले इसके अंदर होल करके सुंडी बाहर निकलेगी, बाहर निकल के ये जो स्केयर का आपका एरिया देख पा रहे हो, यहाँ यहाँ वो pupa बनेगा, या फिर क्या करेगा कि नीचे जो भी जैसे आपके यहाँ मिट्टी है, ये मिट्टी के दरारें हैं, इनके अंदर आपके pupa बनेगा यहाँ, या फिर नीचे जैसे ये स्क्वेयर ये फूल डोडी नीचे गिरी हुई है, अगर ये पत्तियाँ इकट्ठी हो रखी है जैसे सूखी हुई, इन पत्तियों के आसपास यहाँ pupa बनेगा। ये pupa रहेगा आठ से लेके लगभग चौदह दिन के आसपास। फिर यहाँ से क्या, यहाँ से pupa जो बन के उड़ा, उड़ के फिर क्या करेगा, पहले जो नर और मादा पतंगे उड़े, अब वो आपस में मिलन करेंगे। मिलन हुआ उनका, मिलन होने के बाद जो मादा पतंगा है वो फिर वापस अंडे देगी और अंडे से फिर सुंडी बनेगी, फिर ये पूरा जीवन चक्कर चलेगा। अब जो पतंगे आपके वो कितना दिन जिंदा रहते हैं किसान भाई, वो लेके पाँच से लेके दस दिन के बीच बीच में जिंदा रहते हैं। तो ये एवरेज होता है, ये पाँच छः सात दिन, दस दिन से ज़्यादा जिंदा नहीं रहता, और पाँच दिन बीच बीच में जो जीवन काल होता है इनका। अब बात आती है किसान भाइयों की, ठीक है हमने समझ लिया अंडा कैसे होता है, सुंडी कैसे होती है, pupa क्या चीज़ होती है, कैसे बनता है, कहाँ बनता है। अब इससे कुछ ज़रूरी चीज़ें बातें थी जो इन चीज़ों से लिंक थी, वो ये है किसान भाइयों कि अगर आपको गुलाबी सुंडी को कंट्रोल करना है, वो सबसे अच्छा तरीका है या तो आप मारो पतंगे, क्योंकि पतंगे ही मार दोगे तो अंडे नहीं दे पाएंगे, सारी जड़ खत्म होगी। अगर पतंगे नहीं मर पा रहे हैं तो क्या मारो, उनके अंडों पे स्प्रे गिरनी चाहिए। जैसे ही अंडे पे आपके स्प्रे लगी, जैसे अभी आप स्प्रे कर रहे हो, अगर ये स्प्रे आप करोगे, फुहारा आप इस तरह रखते हो, फुहारा कभी भी नीचे नहीं जाता पौधे पर, ये इतना इतना पोर्शन लगभग ज़्यादा भिगोता है वो। और गुलाबी सुंडी भी क्या होती है, लगभग उसके चांसेस रहती है इसके ऊपरी पोर्शन के अंदर ही अंडे ज़्यादा देती है, नीचे अंडे आपको बहुत देखने को, बहुत ही कम देखने को मिलेंगे, रेयर ही है, लगभग जो ऊपर का पोर्शन है ये आपको ज़्यादा अंडे दिखाई देते हैं। तो जैसे ही आपने स्प्रे करी, अंडे के ऊपर स्प्रे गिरी, या अंडे यहाँ दे रखे हैं पत्ते पे या स्क्वायर पे दे रखे हैं, इनके ऊपर थोड़ी सी भी स्प्रे लग गई, जैसे ही अंडे से सुंडी बनेगी ना इस टिंडे के जैसे ऊपर ये, अब ये कोई चीज़ है, अंडा मान के चलो इसको आप, इसके ऊपर स्प्रे गिर गई, थोड़ी भी चिपकी हुई इसके ऊपर, जैसे ही इसके अंदर से सुंडी निकलेगी वहीं का वहीं चिपक के वहीं मर जाएगी, तो आपकी जड़ ही खत्म होगी, आपके अंदर अंदर नहीं जा पाएगी। अगर आप चाहते हो भी मैं टिंडे जो गुलाबी सुंडी, बड़ी गुलाबी सुंडी है उसको कंट्रोल करूं, तो उसको कंट्रोल कर, कर पाना बहुत मुश्किल है किसान भाइयों, क्योंकि जो गुलाबी सुंडी लगभग एक या दो दिन के अंदर अंदर टिंडे के अंदर घुसी है, वो टिंडे के अंदर होती है। और ऐसी किसान भाइयों कोई भी दवाई नहीं है पूरे भारत में भी जो इस टिंडे के अंदर जाके सुंडी को मार दे। तो किसी के बहकावे में आने की जरूरत नहीं है, भी कोई कह दे भी ये सुंडी अंदर जाके काम करेगी, तो ऐसा नहीं है किसान भाइयों। जो सुंडी बाहर दिखेगी उसको मारेगी, और जो टिंडे में अंदर घुस गई वो नहीं मरने वाली, उस पर चाहे आप तेजाब डाल दो इस टिंडे पर तो भी नहीं मरेगी अंदर वाली सुंडी, क्योंकि वो इसके अंदर है, इसके अंदर टिंडे की पूरी कवर बनी हुई है। अब बात आती है फूल में है वो कितना परसेंट मर सकते हैं, कितने परसेंट उसके चांसेज है। किसान भाइयों जो सुंडी फूल के अंदर बैठी है, वो मरेगी, पर आप सौ का सौ उसका रिजल्ट देखने को नहीं, क्योंकि फूल जिस भी फूल के अंदर बैठी होगी तो वो फूल आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे भी, ये फूल बंद है पूरा, ये फूल बंद है ऊपर से, तो इसके अंदर जैसे ही आप दवाई दवाई अंदर बहुत रेयर चांसेस है इसके अंदर जा पाए, पर फिर भी ठीक है, अभी पचास साठ परसेंट आप कंट्रोल कर सकते हो, पर टिंडे के अंदर घुस गई एक बार तो जीरो परसेंट कंट्रोल है। अगर आपने अंडे मार लिए, अंडे मरते नहीं है किसान भाइयों, बहुत सारे डॉक्टर मतलब आप देखोगे वैज्ञानिकों से मिलो, वो कहीं भी अंडे पे तो अंडे को कैसे, अंडे के तो ऊपर कवर होता है, अंडे के अंदर दवाई नहीं जाती, पर अंडे से जैसे ही जो सुंडी बाहर निकल के आएगी उस समय वो मरेगी किसान भाइयों, तो आपके खेत में ऑटोमेटिक जो गुलाबी सुंडी की जो पॉपुलेशन है वो कम हो जाएगी, या जो पतंगे हैं वो मरते हैं किसान भाइयों। तो ये थी किसान भाइयों गुलाबी सुंडी के जीवन चक्र के बारे में। अगर आप गुलाबी सुंडी से संबंधित कोई भी जानकारी लेना चाहते हो तो स्क्रीन पे हमारा व्हाट्सएप नंबर आ चुका है, उस पर आप मैसेज करिए और हमसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। किसान भाइयों, इससे जो पहले वीडियो थी उसमें हमने अच्छे से बताया था भी गुलाबी सुंडी आई कैसे, जहाँ लकड़ियाँ डाल रखी है वहीं गुलाबी सुंडी ज़्यादा क्यों आ रही है, फेरोमोन ट्रैप लगाने के क्या फ़ायदे हैं आपके खेतों के अंदर, और उसके बाद में आपके खेतों में अटैक कैसे चेक करना है। तो किसान भाइयों वो वीडियो आप जाके देखिए। और इससे जो अगली वीडियो आई किसान भाइयों उसके बारे में हम आपको दवाइयों के बारे में बताएं, क्योंकि बहुत सारे किसानों के लगातार मैसेज आ रहे हैं हमें दवाइयों के बारे में बताइए। तो किसान भाइयों अगली जो इससे वीडियो आ रही है वो दवाइयों के बारे में ही है। किसान भाइयों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे Super Crop यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही घंटी का बटन दबाइए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आई उसकी सूचना आप तक पहुँच पाए, और दूसरे किसानों के साथ भी इसको शेयर करिए किसान भाइयों ताकि उन तक भी ये सूचना पहुँच पाए।